नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज गार्डन में पोर्चुलका और purslane पर कुछ फूल खिले हैं। तो मैं आज purslane की कुछ कटिंग्स को ग्रो करूँगी। वैसे तो मेरे पास इसके काफ़ी सारे प्लांट है। मैंने छोटी छोटी कटिंग्स को लगा रखा है काफ़ी जगह, लेकिन फिर भी मैं थोड़े से कुछ और प्लांट इसके बनाऊँगी। ये गर्मियों का बहुत ही सुंदर पौधा है फ्रेंड्स, और इसमें जितनी तेज़ धूप पड़ती है इन पे, उतनी ही इसमें भर भर कर फ्लावरिंग होती है। मेरे पास एक ये रेड कलर है और येलो कलर, तो मैं मिक्स करके ही फिर से इनकी एक जो बास्केट है वो तैयार करूँगी। तो चलिए इसकी कटिंग को हम ग्रो करते हैं। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, इसकी कटिंग को लगाना बहुत आसान है। ये देखिए कुछ ये पोर्टुला का है, इस पर सफ़ेद रंग के भी फूल खिले हैं आज, और ये रेड वाले तो है ही, और काफ़ी सारी कलियाँ बन रही है। जब ये पूरा एक साथ खिलता है तो बहुत सुंदर लगता है। और ये मेरा एक सदाबहार का प्लांट है, देसी सदाबहार जो विनका है। ये देखिए मैंने प्लास्टिक के ग्रो बैग में लगा रखा है, जो इसमें इसकी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रही है बारिश के बाद। काफ़ी सुंदर लग रहा है ये, अच्छे फूल आ रहे हैं। तो मैं purslane की कुछ कटिंग्स को ले आई हूँ और इनको ग्रो करूँगी। ये बहुत मतलब इसकी कटिंग आप छोटी सी कटिंग भी लगाते हैं तो दूसरे या तीसरे दिन में इसमें रूट्स बनना स्टार्ट हो जाती है। और अगर जैसे मान लीजिए अगर किसी पर कली वगैरह है तो वो तो दूसरे दिन ही खिल जाएगा प्लांट आपका। ये एक प्लास्टिक का पोट है जिसमें मैंने मिट्टी फिल कर रखी है। मिट्टी में एक हिस्सा रिवर सैंड है, एक हिस्सा कंपोस्ट है और मेरी गार्डन सॉइल है। इसमें मैंने कोकोपीट नहीं ऐड किया है और इस तरह से हम इसको फिल कर लेंगे। इसमें आप थोड़ी रिवर सैंड की मात्रा ज़्यादा ही डाल दीजिए, क्योंकि ये इस वाले प्लांट को पानी की बहुत कम रिक्वायरमेंट रहती है। और अब इसकी मैं छोटी-छोटी कटिंग्स इस पूरे पोट में लगा दूंगी। जितनी ज़्यादा हम इसको फिल करेंगे उतना ही ये पूरा भरा हुआ सुंदर लगेगा। जब काफ़ी सारे फूल एक साथ खिलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और इसकी कटिंग तीसरे दिन ही हमारी इसमें रूट्स बन जाएगी और तीसरे दिन ही चल पड़ेगी। ऐसे है। इसको आप बस ज़्यादा पानी इसको नहीं चाहिए तो आप इसमें पानी की मतलब कम डालिए, जब मिट्टी अच्छे से सूख जाए दो या तीन दिन में। तो मैं इसमें बस जैसे हल्का हल्का ही पानी डालूँगी अभी तो स्प्रे बॉटल से, और फिर उसके बाद इसको छाया वाली जगह पे रख दूँगी। और वैसे आप इसको लगाते ही अगर धूप में भी निकालते हैं तो इस पौधे का कोई भी नुकसान नहीं होता है। और अगर इसमें कली बनी हुई है तो आपकी दूसरे दिन आप में जब सुबह मॉर्निंग में आप देखेंगे तो उस कली पर फूल भी खिल जाएंगे। ये एक ऐसा प्लांट है।
इसको कोई भी इजीली कहीं भी ग्रो कर सकता है। छोटी सी बॉटल में लगा सकते हैं, बास्केट में लगा सकते हैं, प्लास्टिक के बैग में लगा सकते हैं, कहीं पर भी। और जब फूल खिलते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं गार्डन में। इस तरह से मैंने बस स्प्रे बोतल से हल्का हल्का पानी डाल दिया है। और बाद में जब इसकी मिट्टी सूखेगी तभी हम इसमें फिर से इस तरह से मैं स्प्रे बोतल से ही पानी डालूँगी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।